Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी के दौरान पैरों में जो Leg cramps आते हैं, यानी कि जो ऐंठन आ जाती है, उनके बारे में। बहुत सी महिलाएँ शिकायत करती है प्रेगनेंसी के दौरान कि उनके पैरों में काफ़ी ज़्यादा cramps आते हैं, बहुत पेन होता है और कभी भी आ जाता है, रात में ही आ जाता है, दिन में आ जाता है, चलते चलते आ जाता है और वो इतना पेन उनको क्रिएट करता है कि बहुत मुश्किल हो जाती है, उनको बैठना पड़ता है, लोग लेग का थोड़ा स्ट्रेचिंग करना पड़ता है, थोड़ा सा उसको लेना पड़ता है। अब ये दिमाग में सवाल आता है कि आखिर ये cramps आते क्यों हैं और प्रेगनेंसी में ही क्यों इतने कॉमन होते हैं। वैसे भी cramps आते हैं, बट हाँ, थोड़े से प्रेगनेंसी के दौरान ये कॉमन हो जाते हैं। उसका कई कारण है एक्चुअली में, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अपने शरीर में कैल्शियम की डिमांड बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि बच्चे को भी कैल्शियम चाहिए, बच्चे की हड्डियाँ बन रही होती हैं, मांसपेशियाँ बन रही होती हैं, उनके लिए कैल्शियम चाहिए, आयरन चाहिए, प्रोटीन चाहिए, तो बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती है। वो सारी चीज़ें माँ के द्वारा ही सप्लाई होती है। अगर माँ के शरीर में कैल्शियम की कमी आती है तो डेफिनेटली बच्चे के शरीर में भी आ सकती है। तो मम्मी के शरीर से बच्चे को ट्रांसफ़र होना है तो मम्मी के शरीर में कम हो गया है, और जैसे ही ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम होता है तो डेफिनेटली cramps आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा पोटेशियम की कमी के कारण भी कई बार cramps आते हैं, या कई बार वीकनेस हो सकती है, या थकान हो सकती है, या बॉडी का पोस्चर थोड़ा सा बदल जाता है। आप देखेंगे तो पेट थोड़ा आगे निकलता है, तो वर्टिब्रा का जो अपना जो पीछे का स्पाइनल कॉर्ड है उसका शेप इस तरीके से हो जाता है। उसकी वजह से बॉडी का जो ग्रेविटी सेंटर है वो चेंज होता है और पैरों पे जो से वजन लैंड के अंदर यानी कि ज़मीन के अंदर जो पास हो रहा है वो डायरेक्शन ग्रेविटेशनल फोर्स थोड़ा बदलता है, उसकी वजह से भी कई बार ये दिक्कत अपने को देखने को मिलती है। अब हमने कारण समझा, लेकिन इसका निदान क्या हो सकता है या परहेज ऐसा क्या हो सकता है जिससे कि हमें cramps कम से कम आए या नहीं आए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमसे लोग पूछते हैं वो यही पूछते हैं कि खाने में ऐसा क्या खाया जाए जिससे कि हमें Leg cramps कम आए। तो खाने में हमें कैल्शियम की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी। कैल्शियम की मात्रा बढ़ाने के लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि कैल्शियम आखिर किस किस में होता है। तो हमने पुराने वीडियोस में भी हम ये आपसे शेयर किया हुआ है कि कैल्शियम रिच फूड कौन-कौन से होते हैं। कैल्शियम रिच फूड जो कॉमनली होते हैं मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, यानी दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें कैल्शियम रिच होती हैं। यानी कि आप दूध ले सकते हैं, दही, छाछ, सोयाबीन, पनीर ले सकते हैं, चीज़ ले सकते हैं। इसके अलावा जो दूध के अलावा और किसमें होता है, रागी हो सकती है, सोयाबीन हो सकता है, सोया मिल्क के अंदर पालक, धनिया, जीरा, इन सब के अंदर भी कैल्शियम थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है।
ये सब चीज़ें अगर आप अपने खाने में थोड़ा ऐड करती हैं तो आपके ब्लड का लेवल में कैल्शियम बढ़ जाएगा। इसके अलावा थोड़ा पोटेशियम का भी रोल आता है। पोटेशियम मांसपेशियों के कॉन्ट्रैक्शन के लिए ज़िम्मेदार होता है। तो अगर शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम होती है तो भी ऐंठन या काफ मसल में पेन होता है या कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं, वो भी cramps का कारण होते हैं। तो ये भी कई सारे फूड्स होते हैं जिसमें पोटेशियम ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जिसमें सबसे पहले नंबर पर अपना आता है बनाना बनाना यानी कि केला, इसके अलावा कुकुम्बर कुकुम्बर के अलावा हो सकता है अपना एप्रीकोट, इसके अलावा वाटरमेलन, पीज़ हैं, ब्रोकली, ऑरेंज और सीड्स, कई तरह के सीड्स होते हैं उनमें भी पोटेशियम की मात्रा थोड़ी ज़्यादा होती है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने खाने में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा नारियल का पानी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नारियल का पानी पीने से बच्चे के चारों तरफ पानी की मात्रा भी बढ़ती है। नारियल के पानी में पोटेशियम भी होता है, जिसकी वजह से आपके Leg cramps भी कम होंगे और भी कई तरीके के नारियल के अंदर गुण पाए जाते हैं। जैसे कई बार ये भी कहते हैं कि नारियल पीने से या खाने से बच्चा गोरा भी पैदा होता है। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं नारियल पानी के, तो वो आप ऐड ऑन कर सकते हैं। अब हम ये अगर हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो अगर आपको बार बार फ्रिक्वेंटली अगर Leg cramps आते हैं तो अपने डॉक्टर से ये प्रॉब्लम डिस्कस ज़रूर कीजिए, ताकि डॉक्टर उसके रिगार्डिंग आपको मेडिसिन लिख के देते हैं। कई बार कैल्शियम की डोज जो होती है, एक गोली चल रही होती है तो कई बार कम होती है तो कैल्शियम की डोज बढ़ाई जा सकती है। इसके अलावा पोटेशियम और मैग्नीशियम की भी गोलियाँ आती है, जिसकी ऐड करने से Leg cramps का प्रॉब्लम कम होता है, क्योंकि मैग्नीशियम का भी काफ़ी बड़ा रोल है कैल्शियम और पोटेशियम के साथ में Leg cramps के लिए। तो magnesium rich food and magnesium वाली गोलियां भी हेल्पफुल होती हैं। इसके अलावा आप एक साथ लंबे समय तक खड़े ना रहें ताकि आपको थकान नहीं हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा थकान होने के बाद भी मसल्स में cramps आ जाते हैं। तो आप घंटे दो घंटे खड़े रहने के बाद आराम ज़रूर करिए। और जब भी आप बैठते हैं तो पैरों को यूँ सीधा लटका के ना बैठे, सामने एक चेयर लगाकर लंबा पैरों को लंबा पसार के बैठें ताकि उनका ब्लड फ्लो सही से हो, क्योंकि पैर अगर नीचे की तरफ रहते हैं तो उनमें सूजन आ जाती है और ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ब्लड ऊपर नहीं चढ़ पाता है। और जब भी रात को आप सोते हैं तो पैरों के नीचे एक तकिया लगा के सोएं, जिससे कि ब्लड का ड्रेनेज हार्ट की तरफ बढ़ जाए और पैरों की सूजन भी कम हो जाए और लेग में cramps आने की संभावनाएं भी कम हो जाती हैं। इसके अलावा दिन भर में आठ नौ ग्लास पानी पीना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कई बार पानी की कमी से भी मांसपेशियों में सिकुड़न आ जाती है और cramps बढ़ जाते हैं। तो कम से कम हर एक घंटे में अगर आप एक गिलास पानी पी लेते हैं तो डेफिनेटली जब तक आप जाग रहे होते हैं तो बारह तेरह गिलास आप आराम से पी सकते हैं। इसका मतलब ढाई तीन लीटर पानी आपका चला जाएगा। तो पानी अगर आप पीते रहते हैं तो आपको डिहाइड्रेशन नहीं होगा, बच्चे में पानी की कमी नहीं होगी, आपके शरीर में भी पानी की कमी नहीं होगी, आपकी जो किडनीज़ हैं वो भी स्वस्थ रहेंगी और बच्चा भी स्वस्थ रहेगा, cramps भी नहीं आएंगे, बच्चे का ग्रोथ भी अच्छा होगा।
इसके अलावा अगर आपको बार बार cramps आते हैं और आपका काम है खड़े रहने का या ज़्यादा चलने फिरने का, तो आप शूज़ पे भी ज़रूर ध्यान दीजिए, क्योंकि कई बार अगर आप हाई हील पहनते हैं या अनकंफर्टेबल शूज़ पहनते हैं तो वो भी एक Leg cramps का कारण हो सकते हैं। तो आप प्रेगनेंसी के टाइम पे हाई हील बिल्कुल ना पहनिए, हमेशा फ्लैट चप्पल पहननी है। फ्लैट चप्पल में आप थोड़ा सा आधा इंच का हील ले सकते हैं ताकि चलना थोड़ा ईजी हो जाए। बिल्कुल फ्लैट चप्पल में चलना मुश्किल होता है, तो करीब आधा इंच की अगर आप हील रखते हैं तो that's sufficient, यानी वो भी प्लेटफॉर्म हील होना चाहिए। इसके अलावा जैसे अच्छे फोम वाले जूते होते हैं या सपोर्ट वाले होते हैं जिनका कि थिकनेस अच्छा होता है सोल का, वो जूते आप चूज़ करें। कई बार डॉक्टर सोल के नाम से भी मिलते हैं या कई बार ऑर्थोपेडिक शूज़ भी होते हैं जो डॉक्टर के रिकमेंडेशन पे मिलते हैं, तो वो भी आप अपने हिसाब से बनवा सकती हैं या ला सकती हैं, तो उससे आपको चलना फिरना ईजी होगा और cramps की संभावनाएं कम हो जाएंगी। अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज नहीं करती हैं तो आपको लेग्स के स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस भी करनी पड़ेंगी। इस तरीके से आप बैठकर लेग्स को अगर आगे पीछे इस तरीके से करेंगी तो डेफिनेटली मसल्स में स्ट्रेचिंग होगी और वो Leg cramps को कम करती हैं। इस तरीके से एक्सरसाइज भी आप अपने शेड्यूल में ऐड कर सकती हैं जिससे कि Leg cramps की थोड़ी संभावनाएं कम हो जाए। और अगर आपको फिर भी बार बार अगर cramps आ रहे हैं और cramps के टाइम पे आपको बहुत पेन हो रहा है तो आप लेग्स की स्ट्रेचिंग के साथ में थोड़ी मसाज भी कर सकती हैं ताकि उनका ब्लड फ्लो बढ़ जाए और मसल्स रिलैक्स हो जाए। और जहाँ तक अगर हम मेडिसिन की बात करते हैं इनके ट्रीटमेंट के लिए, तो मेडिसिन के रूप में कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम और विटामिन डी, ये तीन चार चीज़ें हैं जो हम लोग सप्लीमेंट में देते हैं। इसके अलावा मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए प्रोटीन की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि मसल्स की वीकनेस भी एक कारण है काफ मसल्स में cramps आने का। तो प्रोटीन भी अपने को अपनी डाइट में ऐड करना होता है। रूटीनली प्रोटीन पाउडर हर लेडी को प्रेगनेंसी के टाइम पे सजेस्ट किया जाता है। कम से कम थर्टी ग्राम प्रोटीन डेली लेना चाहिए। इसके अलावा खाने में आप प्रोटीन ऐड कर सकती हैं, जैसे पनीर है, चीज़ है, सोयाबीन है, क्योंकि दूध के अंदर भी काफ़ी अच्छा प्रोटीन होता है। इसके अलावा अंडे में होता है और प्रोटीन पाउडर तो है ही। इसके अलावा सोयाबीन वाली चीज़ें हो सकती हैं, इसके अलावा चना है, दाल है और मटर है, तो ये सारी चीज़ें अच्छे प्रोटीन रिच होती है, तो आप अपने खाने में ऐड कर सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आप अपने खाने में ऐड करती हैं, अपने डॉक्टर की आप सलाह लेती हैं और जो कुछ मेजर्स हमने आपको बताए कि लंबा लंबे समय तक खड़े नहीं रहना है, जूते अच्छे पहनने हैं, हाई हील नहीं पहननी है, डेली एक्सरसाइज करनी है, खूब सारा पानी पीना है और खाने में हरी सब्जियां वगैरह ऐड करनी है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप करते हैं तो डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। फिर भी आपको प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर हमारे इस वीडियो के देखने के बाद भी आपकी कोई क्वेरी रह जाती है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकती है, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।